Welcome back to channel दोस्तों, मैं चमन कुमार आपका फिर से स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel SJ sublimation में। तो साथियों, हम लोग ये वीडियो उन सभी के लिए लेकर आए हैं जिनके पास Heat Press Machine नहीं है, जिनके पास Sublimation प्रिंटर नहीं है, या उनके पास कोई ऐसा सेटअप नहीं है जिससे वो T-Shirt को प्रिंट कर सके। ये वीडियो उनके लिए है जो कि पर्सनली अपने बच्चों के लिए, अपने लिए या कुछ कस्टमर्स के लिए गिफ्ट आइटम्स तैयार करते हैं, अपने मनपसंद की टी शर्ट्स बनाकर पहनते हैं। ये वीडियो स्पेशली उनके लिए है। तो इसके लिए आपको किस किस चीज़ों की रिक्वायरमेंट पड़ेगी पहले ही आपको ये बता देता हूँ। इसके लिए सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ेगी वो है साथियों प्रेस। ये नॉर्मल प्रेस होगी, जो भी आप घर में यूज़ कर रहे हैं वही ये प्रेस है। इसके साथ आपको सीज़र की रिक्वायरमेंट पड़ेगी। इसके साथ आपको पड़ सकती है ये आपका टेफ्लॉन शीट होती है। अगर ये नहीं है तो मार्केट से आप ले सकते हैं बटर शीट, बटर पेपर या फिर ट्रेसिंग पेपर, दोनों में से कोई भी आप ले सकते हैं। जिससे क्या है कि ये प्रेस इसको पेपर को जलाती नहीं है, ये इसको बैलेंस रखती है। तो इन चीज़ों की रिक्वायरमेंट रिक्वायरमेंट पड़ने वाली है आपको। और जो सबसे मेन चीज़ होगी साथियों वो होने वाली है Dark Sheet Paper. ये होता है Dark Sheet Paper. इसकी पहचान क्या होती है साथियों, इसके पीछे बॉक्सेस बने होते हैं। अब इसको आप किस तरीके से प्रिंट कर सकते हो, आपको प्रिंट कमांड देनी है एक नॉर्मल इंकजेट प्रिंटर से। किसी भी नॉर्मल इंकजेट प्रिंटर से वो Sublimation नहीं होना चाहिए। आप किसी भी कैफ़े शॉप पर जा सकते हैं प्रिंटिंग वाली, उससे नॉर्मल प्रिंटर से इसको प्रिंट करवा सकते हैं। इसकी सेटिंग जो होती है वो मैट सेटिंग रखनी पड़ती है और हाई या स्टैंडर्ड दोनों में से कोई भी आप ले सकते हैं। तो फोटो क्वालिटी इस तरीके से आ जाती है, इसमें मैं आपको दिखा देता हूँ। ये ये फ़ोटो क्वालिटी इसमें इस तरीके से आ जाती है। तो अब इसका प्रिंट करने का प्रोसेस क्या होता है ये मैं आपको दिखा देता हूँ। इससे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर ज़रूर कीजिए साथियों। तो साथियों हमें क्या करना होता है, हमें सिंपल सा प्रोसेस है, जो आप बाउंड्री चाहते हैं नहीं चाहते हैं, आपको जस्ट वो कटिंग करनी है। या आपने प्रिंट किया, अब इसका सिंपल सा प्रोसेस होता है, इसको नॉर्मल गमिंग शीट की तरह ये पील ऑफ होता है। तो इस तरीके से ये इसको छोड़ देगा। अब वो आपका, ये आपका वेस्टेज है, ये आपका वर्किंग में आएगा। अब इसको आपको किस तरीके से लगाना है वो भी आपको दिखा देता हूँ। ये हम T-Shirt ले रहे हैं, आप ब्लैक वाइट कोई भी T-Shirt ले सकते हैं एक्स वाई जेड, मगर हम लोग इसी पर करके दिखा रहे हैं आपको किस तरीके से प्रिंट होगा। ये T-Shirt रखी है आपने, प्रेस को ऑन करेंगे। पहले इसके ऊपर हम लोग थोड़ा प्रेस कर लेंगे ताकि इसकी जो रिंकल्स हैं वो निकल जाए। इसको आपको रखना है शीट को इसके ऊपर। आप टेफ्लॉन शीट भी यूज़ कर सकते हैं, आप वो भी यूज़ कर सकते हैं। हम लोग पहले हमने ये रख दी है, अब हमने ये रख दी है। अब आप टाइमिंग नोट कर सकते हैं, पंद्रह सेकंड तक, पंद्रह सेकंड तक आपको इस तरीके से ये हीट करनी है।
ये हमने कर दिया है हीट। अब मैं आपको दिखा देता हूँ, कभी भी आप पेपर को हटाएंगे तो आपको ये ठंडा होने के बाद ही हटाना है, क्योंकि ये आपका हॉट पील हो जाता है। ये देखिए मैं दिखाता हूँ, ठंडा हो चुका है हमारा ऑलमोस्ट, और ये हमारी T-Shirt हो चुकी है प्रिंट। ये देखिए ये हमारी T-Shirt हो चुकी है प्रिंट। अब इसकी लाइफ की बात करेंगे साथियों, ये परमानेंट होती है। मैं आपको दिखा देता हूँ, इसको कितना भी आप स्ट्रेच करेंगे ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। ये देखिए आप कितना भी खींचेंगे इसे, ये ख़राब नहीं होगी। इस पर आप पानी भी मारेंगे तो भी इसका कलर नहीं निकलेगा। कलर ना निकलने का सबसे बड़ा कारण क्या होता है साथियों, इसकी हीटिंग। जब तक आप इसको अच्छे टाइम के लिए हीट नहीं करोगे, अच्छे टेम्परेचर पर हीट नहीं करोगे, ये कलर निकालेगा। अगर इसको अच्छे से आपने हीट किया है तब इसका कलर को अच्छे से वो T-Shirt पर बनता है, तब वो प्रिंट नहीं निकलता है, चाहे आप 30-40 जितनी वॉशेस भी लगाते चले जाएं। ये देखिए इस बार हम लोग, अभी हमने बटर शीट रखी थी नीचे, अभी हम लोग बटर शीट नहीं रखेंगे, अभी हम लोग टेफ्लॉन शीट रखेंगे ताकि आपको दोनों शीटों का आइडिया हो जाए। सिंपल प्रोसेस होता है साथियों, आपने इस तरीके से रखना है, ठीक है, और टेफ्लॉन शीट लगानी है। अब आपको जस्ट हीट करना है, वही आपका टाइमिंग रहेगा। ये हमारी T-Shirt भी हो चुकी है साथियों तैयार, ये देखिए और ये देखिए। तो तो साथियों ये वीडियो उनके लिए है जिनके पास Heat Press Machine नहीं है, जिनके पास Sublimation प्रिंटर नहीं है, मगर वो अपनी T शर्ट्स को प्रिंट करना चाहते हैं। तो इस तरीके से आप कोई भी T-Shirt को प्रिंट कर सकते हैं अपने अपने अकॉर्डिंग। तो ये था साथियों इस वीडियो में कि आप घर पर किस तरीके से अपनी T-Shirt को प्रिंट करें। तो ऐसी वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहिए, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को, बेल आइकन दबाएं ताकि हमारी जितनी भी वीडियो की नोटिफिकेशन है वो आप तक ज़रूर आए।
तो अगर।
तो कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको किस टॉपिक पर बात करनी है। तो मिलते हैं आपको किसी दूसरी वीडियो में, जब तक आप अपना ख्याल रखिए। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।